आवाज़ की दुनिया के दोस्तों, कविता अच्छा लगे शेयर करें। आपकी मैत्री कृपा हो। हरे हरे। हमें सरे राह बैठे हैं लेकर चिनगारी, जिसका जी चाहे अपनी सम्मा जरा ले। हरे हरे। अब हवाएं ही करेंगी रोशनी का फैसला, जिस दिए में जान होगी वह दिया रह जाएगा। हरे हरे। उठो, उठा दो अपनी बीच की दीवारों को, देखना आंगन तुम्हारा चौगना हो जाएगा। हरे हरे। महासमर प्रच्छन्न वीरता। हरे हरे। ये जो एक विराट धनुष तथा अमूल्य पुष्पों की अनेक मोलाएं धारण किए हुए हैं, ये कुलिदराज के ज्येष्ठ पुत्र हैं। कुलिदराज तो पांडु के बहुत बड़े सहायक हैं, किंतु ये हमारे मित्र हैं, क्योंकि इन्हें साधारण लोगों की मैत्री रुचिकर नहीं लगती और सुधारगी ये श्याम वर्ण के अत्यंत दर्शनीय पूर्वक हैं। ये इक्ष्वाकुवंशी राजा सबल के पुत्र हैं। ये अकेले ही अपने समस्त शत्रुओं का संहार करने में समर्थ है। हरे हरे। द्रौपदी समझ रही थी कि जयद्रथ अपने मित्रों का ऐसा परिचय क्यों दे रहा है। वह उनके रूप का बखान कर रहा है, वह उनके धन और पदवी की चर्चा कर रहा है, वह उनकी वीरता की प्रशंसा कर रहा है। दुर्योधन भी तो घोष यात्रा के बहाने आकर यही सब दर्शाना चाहता था, स्वयं नहीं कर पाया तो अब इस धूर्त को भेज दिया और लाल रंग के घोड़े से जुते रथों पर बैठकर तेजस्विनी अग्नि के समान सुशोभित होने वाले सौ वीर देश के ये बारह राजकुमार हाथों में ध्वज लेकर मेरे रथ की रथ के आगे चलते हैं और इनकी सहायता के लिए बारह सहस्त्र योद्धा मेरे रथ के पीछे चलते हैं। जयद्रथ ने मुस्कुराने का प्रयत्न किया। तुम पूछोगी कि वे सब इस समय कहाँ हैं? वे सब यहीं हैं, इसी वन में हैं। हम उन्हें अपने साथ नहीं लाए कि पांडु की कुटिया में इतना स्थान तो होगा नहीं कि मेरी अंगरक्षक वाहिनियां वहां ठहर सके।
यूसिया के साथ तो दादा सहस्त्र शिष्य आए थे तो पांडवों को संकट का अनुभव होने लगा था। मुझ पर अपनी शक्ति का प्रभाव डाल रहा है। हरे हरे। जय श्री कृष्णा।